हेलो बच्चों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने चैनल कक्षागणित में। बच्चों, जैसा कि आपको पता है कि आपके दो तीन दिन से क्लास नहीं हो पाए हैं, थोड़ा हम अस्वस्थ थे और वास्तव में अगर कहा जाए तो अस्वस्थ तो आज भी हैं, बहुत ज़्यादा सही नहीं है, लेकिन मजबूरी इस बात की है कि आपकी पढ़ाई बहुत बेहद ज़रूरी है, आपके एग्जाम बहुत करीब आ गए हैं, ठीक है, तो इसलिए भैया पढ़ना तो पढ़ना ही ज़रूरी है, है ना। तो हम वहीं से स्टार्ट करेंगे जहां पर हमने छोड़ा था। त्रिविमीय ज्यामिति में हमने एक्सरसाइज 11.3 में चार प्रश्नों को कंप्लीट करवा दिया था, उसका बेसिक कंप्लीट करवा दिया था और बस उसी के आगे आज आपको यहाँ से स्टार्ट करना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पांचवा देखो क्या लिखा है। तो क्वेश्चन नंबर पांच पर देखो चर्चा करें, यहाँ लिखा है कि निम्नलिखित प्रतिबंधों के अंतर्गत समतल का सदिश समीकरण और कार्तीय समीकरण हमसे पूछा गया है। समतल का सदिश समीकरण और कार्तीय समीकरण हमें ज्ञात करना है। देखो यहां पर प्रतिबंध क्या दिया गए हैं, देखो प्रतिबंध जो दिए गए हैं वो ये हैं कि एक बिंदु दिया है, बिंदु एक कॉमा जीरो कॉमा माइनस दो से समतल ये जाता है, ठीक है, दिए गए बिंदु से समतल जाता है, और i plus J minus के समतल पर अवलंब है, ठीक है, अवलंब है। तो यहां पर देखो दो चीजें दी गई हैं। पहला प्रश्न है, देखो ये आपका एक बिंदु दिया गया है, ये बिंदु कोई एक कॉमा जीरो कॉमा माइनस दो से ये समतल जाता है, ठीक है, और इस सम, इसका अगर हम स्थित सदिश लिख दें, स्थित सदिश, तो इस बिंदु का स्थित सदिश ए से डिनोट कर लें और ए बराबर ये आपका हो जाएगा कितना, देखो i plus zero जे हो जाएगा माइनस में दो के, ठीक है, ये आपका बिंदु ए से सदिश ए, ए बिंदु से समतल गुजर रहा है, जा रहा है। और ये आपका देखो अवलंब दिया गया है, देखो n, जिसको n से डिनोट करते हैं, तो n बराबर ये हमें दिया गया है i plus जे और माइनस में k, ठीक है। तो यहां पर लिख दें, देखो बिंदु A से होकर जाने वाले, बिंदु A से होकर जाने वाले, बिंदु A से होकर जाने वाले तथा सदिश n, सदिश n पर लंब दिशा में समतल का समीकरण, ठीक है, लंब दिशा में समतल का समीकरण। समतल का क्या समीकरण होता है आपको पता है, r डॉट एन बराबर a डॉट एन होता है, ठीक है, या इसको ऐसे भी लिख सकते हैं r minus A, r minus A dot N, ऐसे भी देखो, ये अगर इसको याद है तो इसको मान लें, एक ही बात है, n का अदिश गुणा यहां अंदर कर दे, <coughs> ठीक है, चाहे आप ऊपर वाला समझ लें या नीचे का, एक ही बात है।
तो यहाँ देखिए आर डॉट एन और एन बराबर यहाँ पर दिया गया है i plus J minus K, और ये आपका देखो कौन सा समीकरण निकल के आएगा, सदिश समीकरण। यहाँ से सदिश समीकरण भी पूछा गया है, कार्तीय समीकरण भी पूछा गया है। तो यहाँ से देखो आर डॉट यहाँ लिख दें i plus J minus K और बराबर में ए डॉट एन, और ए डॉट एन का मतलब ए की वैल्यू देखो है i plus zero J minus two K और डॉट यहाँ से देखो एन, एन की वैल्यू यहाँ दी गई है आई प्लस जे और माइनस में के, ठीक है, इतनी बात ठीक है। तो यहाँ से देखो समतल का समीकरण हो जाएगा R dot I plus J minus K और बराबर में यहाँ से देखो आई से आई का गुणा करोगे एक मिल जाएगा। यहाँ जे का गुणांक कितना है जीरो और यहाँ जे का गुणांक एक है तो गुणा करोगे जीरो हो जाएगा और माइनस माइनस प्लस दो एक कम दो, ठीक है। तो बस ये समतल का समीकरण सदिश समीकरण हो गया R dot I plus J minus K और बराबर में दो और एक तीन यहाँ लिख दें, ठीक है। ये तो आपका देखो सदिश समीकरण हो गया। इसी का अभी हमें कार्तीय समीकरण और पूछा गया है तो यहां लिख दें कार्तीय समीकरण। कार्तीय समीकरण देखो क्या होता है, अगर कोई बिंदु, कोई बिंदु यहां दिया जाए, एक बिंदु एक्स वन, देखो यहां कार्तीय समीकरण लिख देते हैं, पहले यहां लिख लें बिंदु X one comma Y one comma Z one, बिंदु X one comma Y one comma Z one से होकर जाने वाले, से होकर जाने वाले तथा, तथा <coughs> अवलंब के, अवलंब के दिग अनुपात, अवलंब के दिग अनुपात ए कॉमा बी व सी हैं, तो समतल का समीकरण क्या होता है, तो समतल का समीकरण, तो समतल का समीकरण होता है ए ब्रैकेट में x minus X one plus B bracket में y minus Y one plus C into bracket में z माइनस जेड वन बराबर जीरो होता है, होता है, ठीक है। तो ये सदिश समीकरण है, ये देखो आपका सदिश समीकरण है आर डॉट एन बराबर ए डॉट एन। लेकिन अगर कार्तीय समीकरण पूछा जाए तो ये देखो बिंदु X one Y one Z one से होकर जाने वाले तथा लंब के दिग अनुपात हमें ए बी सी पता हो तो समतल का कार्तीय समीकरण होता है ए ब्रैकेट में x minus X one plus B Y minus Y one plus C Z minus Z one बराबर जीरो होता है। तो यहां से देखो हमें बिंदु जो X one Y one Z one दिया है वो तो आपका देखो वन जीरो माइनस टू दिया गया है, और जो लंब, लंब ये दिया गया है ना, इसके दिग अनुपात एक एक माइनस एक हो जाएंगे, यहां देखो लिख देते हैं, ठीक है।
यहां लिख दें बिंदु जो हमें दिया गया है वो आपका है एक कॉमा जीरो कॉमा माइनस दो, ठीक है। बिंदु एक कॉमा जीरो कॉमा माइनस दो से जाने वाले, से जाने वाले तथा लंब की, लंब के दिग अनुपात, लंब के दिग अनुपात, देखो ध्यान दें, दिग अनुपात यहां से कितने निकलेंगे, लंब के दिग अनुपात, आई का गुणांक एक ही तो है तो आपको एक लिखना है, जे का गुणांक भी एक लिखना है, के का गुणांक आपको माइनस एक लिखना है, ठीक है। तो दिग अनुपात एक कॉमा एक कॉमा माइनस एक। तो अब इस समतल का कार्तीय समीकरण क्या हो जाएगा, समतल का कार्तीय समीकरण, समतल का कार्तीय समीकरण हो जाएगा, देखो क्या लिखना है आपको, ये वाला फॉर्मूला, ठीक है। ए, ए का मतलब देखो एक है, ब्रैकेट में x minus x one, x one को एक लिखना है, प्लस बी, बी को भी देखो एक लिखना है, ब्रैकेट में y माइनस वाई वन को जीरो लिखना है, प्लस यहां से देखो सी, सी की वैल्यू कितनी है माइनस का एक, और ब्रैकेट में z minus z one, z one का मान माइनस दो लिखना है, तो माइनस माइनस प्लस दो और बराबर में जीरो। तो इस तरीके से ये समतल का समीकरण कार्तीय समीकरण हो जाएगा x माइनस एक प्लस यहां से y और माइनस में z माइनस का दो और बराबर में जीरो। तो इस तरीके से देखो x प्लस वाई माइनस में z और बराबर में यहाँ तीन लिख सकते हो। ये देखो समतल का कार्तीय समीकरण हमें प्राप्त होगा, ठीक है। माइनस का एक माइनस का दो तो माइनस का तीन उधर ले जाओगे प्लस का तीन हो जाएगा। तो ये समतल का कार्तीय समीकरण हो गया, ठीक है। तो यहां पर देखो दो प्रश्न पूछे गए हैं, दो है ना। पहले प्रश्न का ये आंसर है जिसमें आपसे पूछा गया था कि इसका हमें सदिश समीकरण बताइए और इसका कार्तीय समीकरण बताइए। बस दूसरे प्रश्न में भी यही बातें हैं, ठीक है। एक बिंदु दिया गया है और आपका समतल का अवलंब भी दिया गया है और बस फिर इसके बाद हमें वही काम करना है जो इसके लिए किया है। चलो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छठवें पे, ठीक है। नोट कर लें भाई क्वेश्चन नंबर छठवां देखो, ठीक है। चलो देखिए छठवां प्रश्न क्या है। ये आपके पास छठवां प्रश्न है, उस उन समतलों का समीकरण ज्ञात करिए जो निम्नलिखित तीन बिंदुओं से गुजरती हैं। तीन बिंदुओं से गुजरने वाली समतल का समीकरण आपसे पूछा गया है। यहां भी देखो छठवें सवाल में भी दो प्रश्न पूछे गए हैं। देखो पहला प्रश्न क्या है, इसमें लिखा है कि एक बिंदु तो ये दिया गया है बिंदु One comma one comma minus one, ये आपका पहला एक बिंदु दिया गया है, और ये है छः चार माइनस पाँच, छः कॉमा चार कॉमा माइनस पाँच, ये दूसरा बिंदु दिया गया है। तीसरा बिंदु हमें दिया गया है माइनस चार माइनस दो और माइनस चार माइनस दो और तीन, ठीक है, ये आपको तीसरा बिंदु दिया गया है। तो तीनों बिंदुओं से गुजरने वाले समतल का समीकरण हमसे पूछा गया है। क्या क्या करना है देखो ध्यान से समझो। तीन बिंदुओं से गुजरने वाले समतल का समीकरण आपको निकालना है। यहां से एक काम करो कि अगर हमें, अगर कभी हमें बिंदु एक दिया जाए x one comma y one comma z one, इस बिंदु से गुजरने वाले गुजरने वाले समतल का समीकरण जिस जिसके लंब के दिग अनुपात, जिसके लंब के दिग अनुपात, दिग अनुपात, लंब के दिग अनुपात हमें पता हो a comma b comma c हो, तो समतल का समीकरण कैसे ज्ञात करते हैं? तो समतल का समीकरण लंब के दिग अनुपात हमें पता हो ए बी सी और बिंदु x1 y1 z1 से गुजरने वाले समतल का समीकरण होता है। यहां से देखो a इंटू ब्रैकेट में x minus x one plus b into bracket में y minus y one plus c into bracket में z minus z one बराबर जीरो होता है। ये समतल का समीकरण होता है। अब देखिए यहां से आपको <clears throat> ये समतल इन तीनों बिंदुओं से गुजरता है, तो पहले इस बिंदु से अगर ये गुजरता है तो इससे संतुष्ट करेगा, इससे गुजर रहा है तो इससे भी संतुष्ट हो जाएगा, और इससे गुजर रहा है तो इससे भी संतुष्ट होगा। तो यहां से पहले हमें लिखना है बिंदु, बिंदु एक कॉमा एक कॉमा माइनस एक से गुजरने वाले समतल का समीकरण, ठीक है, से गुजरता है बिंदु एक कॉमा एक कॉमा माइनस एक से, चूंकि ऐसे लिख दें, चूंकि समतल बिंदु, चूंकि समतल, चूंकि समतल बिंदु एक कॉमा एक कॉमा माइनस एक से गुजरता है, अतः इसे संतुष्ट करेगा। तो यहां देखो इसको संतुष्ट कराओगे, x का मान पहले हमें x1 को एक लिखना है, y1 को भी एक लिखना है, z1 को माइनस एक लिखना है। तो इस प्रकार से यहां देखो a into x minus x one और x1 की जगह हमें एक लिखना है, plus b into y minus y one, तो यहां देखो y माइनस वाई वन को भी एक लिखना है, प्लस यहां से देखो z ये c इंटू में z माइनस जेड वन को माइनस एक लिखना है, तो माइनस माइनस प्लस एक हो जाएगा और बराबर में जीरो, ठीक है। तो ये समतल देखो इस बिंदु से गुजरता है, तो ये आपका देखो एक समीकरण बनके तैयार हुआ। अब ये समतल इससे भी गुजरता है, इससे भी गुजरता है, तो अगर इससे गुजरता है तो देखो ध्यान दें, चूंकि यह समतल, क्योंकि यह समतल बिंदु छह कॉमा चार कॉमा माइनस पांच से भी गुजरता है, भी गुजरता है, अतः इसे संतुष्ट करेगा। तो यहां देखो संतुष्ट करने का मतलब x का मान छह लिखोगे, y का मान चार लिखोगे और z का मान माइनस पांच लिखना है। तो यहां देखिए a इंटू ब्रैकेट में x का मान छह लिख दें, माइनस का एक प्लस b इंटू ब्रैकेट में y का मान हम चार लिखेंगे, माइनस एक और प्लस में c इंटू जेड का मान माइनस पांच लिखना है, प्लस एक और बराबर में जीरो। यहां से देखिए पांच ए, पांच ए और प्लस में तीन बी और ये माइनस में चार सी और बराबर में जीरो। आपको देखो यहां से एक और दूसरा समीकरण मिल रहा है, ठीक है। अब चूंकि ये समतल इस बिंदु से भी गुजरता है तो इससे भी हमें संतुष्ट कराना है। यहां लिख दें चूंकि समतल, चूंकि समतल एक, समतल एक ये वाला, क्योंकि समतल एक बिंदु माइनस चार कॉमा माइनस दो कॉमा तीन से भी गुजरता है, से गुजरता है, अतः इसे संतुष्ट करेगा। तो यहां देखो संतुष्ट करने का मतलब वही काम फिर करना है। यहां देखिए a अपना ज्यों का त्यों रहेगा और x के जगह पे माइनस चार लिखना है, माइनस चार माइनस का एक प्लस यहां से देखो b आपका ज्यों का त्यों रहेगा, y का मान माइनस दो लिखना है, माइनस एक ज्यों का त्यों और प्लस में c, यहां देखो c को भी ज्यों का त्यों रखना है, z प्लस वन और z की वैल्यू हमें तीन लिखनी है, प्लस एक और बराबर में ये जीरो, ठीक। यहां देखिए माइनस का पांच ए और माइनस में तीन बी और प्लस में यहां चार सी लिख दें और बराबर में जीरो लिख दें, या एक काम करो माइनस का अगर मल्टीप्लाई कर दें तो पांच ए प्लस का हो जाएगा, प्लस का तीन बी हो जाएगा, माइनस का चार सी और बराबर में जीरो। यहां देखिए ये कुछ आपका तीसरा इक्वेशन बन गया, ठीक है। तो यहां पर आपने देखा कि समीकरण दो और समीकरण तीन ये दोनों ही समीकरण बिल्कुल एक ही समीकरण है, और जब एक ही समीकरण है तो जब इनको दोनों को हल करोगे तो यहां पर ए बी सी के अनंत मूल प्राप्त हो जाएंगे। जो इस समीकरण को, इन दोनों समीकरणों को संतुष्ट करेंगे वो अनंत मूल ऐसे हो जाएंगे, ए बी सी के अनंत मान हो जाएंगे। इसका मतलब, इसका मतलब ये हुआ कि ये तीनों बिंदु, ये तीनों बिंदु एक रेखा में हैं, मतलब संरेख हैं। और जब संरेख, तीनों बिंदु संरेख होते हैं तो एक रेखा बनती है, एक सीधी रेखा बनती है। ऐसी रेखा से गुजरने वाले अनंत समतल हो सकते हैं। तो इस टाइप से देखो यहां से हमें आगे अब नहीं बढ़ना है, आगे हमें नहीं बढ़ना है, बस केवल इतनी बात यहां पर लिखनी है, ठीक है। चूंकि यहां लिखना है चूंकि समीकरण, समीकरण दो व तीन, समीकरण दो और तीन <coughs> दोनों ही एक ही समीकरण हैं, दोनों ही एक ही समीकरण हैं, अतः इनको हल करने पर, इनको हल करने पर, इनको हल करने पर ए बी सी के अनंत मान, अनंत मूल्य कह सकते हो, अनंत मूल प्राप्त हो सकते हैं, प्राप्त होंगे जो इन समीकरणों को संतुष्ट करेंगे, को संतुष्ट कर, करेंगे, को संतुष्ट करेंगे। ठीक है, अतः यहां लिखना है तीनों बिंदु संरेख होंगे, तीनों बिंदु संरेख होंगे, संरेख होंगे और इस रेखा से अनेक समतल गुजरेंगे, और इस रेखा से अनेक समतल गुजरेंगे। ठीक है, बस ऐसा लिखना है आपको। यहां पर समतल का समीकरण हमें प्राप्त नहीं होगा। ठीक है, हालांकि ये प्रश्न आपका जो है क्वेश्चन नंबर छठवें का जो ए प्रश्न है उसका ये हल है। इसके बाद इसका अगर दूसरा कोई दूसरा पार्ट करेंगे तो वहां पर समतल का समीकरण हमें प्राप्त होगा। देखो इसको नोट कर लें इतने को, फिर दूसरे पार्ट को देखो हम करके आपको बताएंगे। देखो इसको रब कर दें, देखो दूसरा इसका पार्ट क्या है उसको भी देखो। दूसरा पार्ट क्या है, बिल्कुल काम यही करना है, बिल्कुल एकदम सीधा सीधा यही काम करना है, ठीक है। तो यहां से काम करने में देखो होगा क्या, यहां से अभी हमने आप दूसरा समीकरण और तीसरा समीकरण जो बराबर बराबर समीकरण आए थे, है ना, उनको हम वज्र गुणन विधि से हल करके एबीसी के मान ज्ञात करेंगे और उन एबीसी के मानों को हम समतल के समीकरण में रख देंगे। बस समझो हमारा समतल तीनों बिंदुओं का से जाने वाले समतल का अभीष्ट समीकरण प्राप्त हो जाएगा। देखो बच्चों एक और बात समझो, हकीकत में तो बात यह है कि तीन बिंदुओं से जाने वाले समतल का एक समीकरण के रूप में, सूत्र के रूप में भी एक फॉर्मूला है। अगर ये देखिए कोई बिंदु इस प्रकार से है कि एक बिंदु x1 y1 z1, दूसरा बिंदु है x2 y2 z2 और तीसरा बिंदु है x3 y3 z3। ये तीन बिंदु से गुजरने वाले समतल का समीकरण आपसे पूछा जाए, ठीक है, x1 y1 z1, x2 y2 z2 और x3 y3 z3 से गुजरने वाले, से गुजरने वाले समतल का से गुजरने वाले समतल का समीकरण। अगर आपसे तीनों बिंदुओं को दिया जाए और तीनों बिंदुओं से गुजरने वाले समतल का समीकरण पूछा जाए तो आपको डायरेक्ट एक फॉर्मूला याद रखना है। देखो ध्यान दें, x minus x one, y minus y one और z माइनस जेड वन, ठीक है। और यहां से देखो x two minus x one, y two minus y one, z two minus z one और यहां से x three minus x one, y three minus y one, z three minus z one और बराबर में जीरो। अगर इसमें मान आप सीधा सीधा रखते हो तो अभी हमें समतल का समीकरण प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। यहां से देखिए जो प्रश्न आपका छठवां है उसमें उसमें देखो कौन कौन से तीन बिंदु दिए गए हैं। तीन बिंदु हमें कौन कौन से दिए गए हैं यहां पर देखो ये आपका छठवें का जो बी पार्ट है उसमें आप देख सकते हो कि पहला वन वन जीरो एक बिंदु तो आपको ये दिया गया है और दूसरा है one two one, one two one दिया गया है। तीसरा बिंदु है आपका यहां से माइनस टू टू और ये आपका माइनस वन, ये आपका तीसरा बिंदु दिया गया है। इन तीनों बिंदुओं से गुजरने वाले समतल का समीकरण पूछा गया है, ठीक है। से गुजरने वाले से गुजरने वाले समतल का समीकरण, समतल का समीकरण, ठीक है। तो <clears throat> यहां से आप अगर सीधा सीधा फॉर्मूला रखना चाहो तो बिल्कुल आप रख सकते हो। देखो x माइनस एक्स वन और एक्स वन, देखो ये है x one y one z one, x two y two z two, x three y three z three. तो यहां से x माइनस एक्स वन और एक्स वन का मान देखो एक लिखना है, ठीक है। Y माइनस वाई वन, ठीक है, y minus y one, y one को कितना लिखना है, एक लिखना है। Z minus z one, z one को जीरो लिखना है, ठीक, x one y one z one. अब यहां देखिए क्या है, x two minus x one, ये है आपका एक्स टू, एक्स टू में से एक्स वन घटाएं तो एक माइनस एक हो जाएगा, ठीक है। यहां देखिए y two minus y one, y two minus y one का मतलब दो माइनस एक लिखना है, ठीक है। यहां पर z two minus z one और जेड टू की वैल्यू कितनी है, देखो ध्यान दें, जेड टू की वैल्यू है आपकी एक और एक माइनस जीरो लिखना है, ठीक है। जेड टू ये आपका z two, z two minus z one, ठीक है। और इसके बाद यहां पर देखो ये है आपका x three y three z three, ठीक है। तो अब यहां से देखो एक्स थ्री की वैल्यू कितनी लिखनी है, माइनस का दो माइनस एक, ठीक है। और यहां पर दो माइनस एक लिखना है और आपको यहां लिखना है आपका माइनस का माइनस का एक और माइनस जीरो, ठीक है, और बराबर में जीरो लिख दें। इसको हल कर ले, बस समतल का समीकरण हमें मिल जाएगा। यहां से देखिए इसको और हल आगे करोगे तो इस प्रकार से x माइनस एक, वाई माइनस एक, जेड, ये तो आपका ज्यों का त्यों है। यहां से देखिए एक में से एक घटाओगे जीरो, यहां से एक, यहां से एक, यहां से माइनस तीन, यहां से एक और यहां से माइनस एक, ठीक है, और बराबर में जीरो।
इतनी बात ठीक है। अब यहाँ से देखो समतल का समीकरण हमें इसको अगर हल करोगे तो हल करने से सारणिक का हल तो आपको आता ही है। सारणिक का हल कैसे करते हैं, पहले हम अगर अगर ऐसे माने कि आर वन के सापेक्ष इसका प्रसार करें तो x माइनस वन आपको यहां लिखना होता है और फिर इसको देखो कैंसिल करोगे, इस रो को भी कैंसिल करोगे, है ना, इसका इसमें गुणा माइनस इसका इसमें, तो माइनस का एक और माइनस का ही एक मिल जाएगा, ठीक है। और इसके बाद देखो ध्यान दें, ये बीच वाला पद माइनस में होता है, माइनस और बाई माइनस वन लिख दें, और फिर इसके बाद में वही काम देखो इसको कैंसिल करोगे, इसका इसमें गुणा जीरो और ये प्लस का तीन हो जाएगा, तो जीरो प्लस तीन यहां लिख लें, ठीक है, और प्लस यहां जेड लिख दें, और फिर इसके बाद में देखो ये कॉलम और इस रो को काटना है, तो ये भी जीरो जीरो प्लस तीन हो जाएगा, ठीक है, जीरो ये जीरो प्लस तीन, जीरो प्लस तीन लिखना है, ठीक है, और बराबर में जीरो। तो समतल का समीकरण हमें देखो यहां से ध्यान से समझो, माइनस का दो, माइनस का दो का यहां गुणा माइनस दो एक्स और प्लस का दो, और ये माइनस का बाई माइनस का ये तीन है ना, तीन का साथ में गुणा कर दें तो यहां से देखो माइनस का तीन बाई और माइनस माइनस प्लस का तीन, यहां से प्लस तीन जेड लिखना है बराबर में जीरो, तो आपका आंसर आएगा माइनस दो एक्स माइनस तीन बाई प्लस का तीन जेड और ये प्लस में पांच लिख दें और बराबर में जीरो, ठीक। ये आपका समतल का समीकरण है। माइनस का अगर बाई the way गुणा करना चाहो तो ऐसे लिख सकते हो, दो एक्स प्लस तीन बाई माइनस में पांच जेड लिख दें और ये माइनस का पांच अगर उधर ले जाओ तो प्लस पांच लिख सकते हो, ठीक है। ये तीन जेड है, है ना, तीन जेड, ठीक है। तो इस तरीके से ये देखो समतल का समीकरण हमें मिल जाएगा। तीन बिंदुओं से गुजरने वाले समतल का समीकरण, ये देखो डायरेक्ट फॉर्मूला, ठीक है। चलो इसको नोट करें और फिर आगे देखो अगला सवाल देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सातवां देखो क्या है। देखिए सातवां प्रश्न क्या है। देखिए सातवां सवाल है, एक समतल है दो x plus y minus z बराबर पांच द्वारा काटे गए अंतःखंडों को ज्ञात करिए, ठीक है। तो यहां से क्वेश्चन नंबर जो सात है देखो बहुत ही इजी सवाल है, एकदम इजी। यहां पर हमें समतल का समीकरण दिया गया है, ये है दो एक्स प्लस वाई, दो एक्स प्लस वाई माइनस में जेड है <coughs> बराबर में पांच है ना, ये आपका समतल का समीकरण दिया गया है। और अक्षों द्वारा काटे अंतःखंडों को हमें ज्ञात करना है, तो इसको अंतःखंड रूप में बदल दें। क्या करना है, अंतःखंड रूप में यहां इसको बदल दें, इसको इस प्रकार से बदल दें, ये देखो दो एक्स है, पांच से भाग करना है, और प्लस यहां से बाई बटे में पांच लिख दें, और ये आपका जेड लिखा है और जेड के बटे में हम पांच लिख दें, और बराबर में ये आपका देखो एक हो जाएगा, ठीक है। ये हमें अंतःखंड रूप में इसको बदलना है, तो अंतःखंड रूप में थोड़ी सी गड़बड़ी है, देखो ध्यान दें। अंतःखंड रूप में रेखा का समीकरण होता क्या है, एक्स सॉरी अंतःखंड रूप में समतल का समीकरण x बटे ए प्लस वाई बटे बी प्लस जेड बटे सी बराबर एक होता है। इस रूप में पहले बदलना है। ए बी सी अक्षों पर काटे गए अंतःखंड होते हैं, तो इस रूप में बदलना बदलना है। तो यहां से x के साथ एक इसका गुणांक, देखो x के साथ एक ही गुणांक तो है, तो यहां पर दो दो से भाग करना है, तो x बटे पांच बटे दो प्लस वाई बटे में पांच लिख दें, प्लस यहां से देखो z बटे में ऋण पांच लिख दें, ठीक है कि नहीं, बराबर में एक। अब देखो बिल्कुल इस रूप में ये आपका बदल गया है, तो इसी से इसकी तुलना करके एबीसी की मान हमसे पूछे गए हैं, ठीक है, अंतःखंडों की माप पूछी गई है। x बटे ए प्लस वाई बटे बी और प्लस जेड बटे सी बराबर एक से हमें इसकी तुलना करनी है, ठीक है। तुलना करने पर जब तुलना इससे करेंगे तो निश्चित रूप से ए बी सी की वैल्यू मिल जाएगी। देखो ए की वैल्यू पांच बटे दो, मतलब ये एक्स अक्ष पर अंतःखंड है, ठीक है, और वाई अक्ष पर अंतःखंड बी होता है जो कि पांच है, और जेड अक्ष पर अंतःखंड सी होता है जो कि माइनस पांच, ठीक है। तो बस यही आपको इतनी बातें पूछी गई हैं। अक्षों पर अंतःखंड बताइए, तो आपको लिखना है एक्स अक्ष पर अंतःखंड, एक्स अक्ष पर अंतःखंड, यहां लिखना है पांच बटे दो, और वाई अक्ष पर अंतःखंड लिखना है पांच, और जेड अक्ष पर अंतःखंड लिखना है माइनस पांच, ठीक है। यहां से देखो, चलो इसको नोट करें। चलिए आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर आठ पर, ठीक है। देखिए बेहद सिंपल से प्रश्न है, एकदम सिंपल। देखो क्वेश्चन नंबर आठ लिखा है, उस समतल का समीकरण ज्ञात करिए जिसका बाई अक्ष पर अंतःखंड दिया गया है तीन और जो तल X O Z O X के समांतर है। देखो यहां पर हमसे प्रश्न कहता है, आठवां प्रश्न है, बाई अक्ष पर अंतःखंड, बाई अक्ष पर, बाई अक्ष पर अंतःखंड, बाई अक्ष पर अंतःखंड को क्या कहते हैं, बी कहते हैं। एक्स अक्ष पर अंतःखंड ए होता है, वाई अक्ष पर अंतःखंड बी होता है। तो यहां पर बी की वैल्यू हमें तीन दी गई है, ठीक है, वाई अक्ष पर अंतःखंड तीन दिया गया है। और आगे कहता है <clears throat> तल जेड ओ एक्स, ठीक है, के समांतर, के समांतर समतल का समीकरण, समतल का समीकरण, समतल का समीकरण क्या होता है? ये समतल का समीकरण होता है, देखो ध्यान दें, y बराबर कितना, देखो जेड ओ एक्स के समांतर समतल का समीकरण क्या होता है, y बराबर b होता है, ठीक है, y बराबर b, और b की वैल्यू देखो यहां तीन दी गई है। अब आपको लिखना है y बराबर तीन, ये आपका समतल का समीकरण है, ठीक है। जेड ओ एक्स के समांतर समतल का समीकरण y बराबर b लिखना है और y b की वैल्यू प्रश्न में तीन दी गई है, तब आपका समतल का समीकरण हो जाएगा। चलिए इसके आगे देखो क्वेश्चन नंबर नौवा क्या है, देखो ये तो सिंपल सिंपल से सारे प्रश्न हैं, देखो है ना। इसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर नौवा भी सिंपल है। यहां से क्वेश्चन नंबर नौवे में देखो क्या दिया गया है, कहता है <clears throat> उस समतल का समीकरण ज्ञात करिए जो इन दोनों समतलों के प्रतिच्छेदन तथा बिंदु दो कॉमा दो कॉमा एक से होकर जाता है। दोनों समतलों की प्रतिच्छेदन से जाने वाले समतल का समीकरण क्या होता है? देखो नौवां प्रश्न है ना, यहां पर हमें दो समतल दिए गए हैं। समतल कौन कौन से दो समतल दिए गए हैं, समतल ना लिखें समतलों लिख दें, ठीक है। समतलों तीन एक्स माइनस वाई प्लस में दो जेड लिखना है, ठीक है, माइनस में चार बराबर जीरो, एक समतल आपका ये है। और एक दूसरा समतल दिया गया है x plus y plus z minus में दो बराबर जीरो, एक दूसरा समतल ये भी दिया गया है। दोनों समतलों की प्रतिच्छेदन से जाने वाले समतल का समीकरण यहां लिख दें, दोनों दोनों समतलों दोनों समतलों के प्रतिच्छेदन प्रतिच्छेदन से जाने वाले जाने वाले समतल का समीकरण, जाने वाले समतल का समीकरण, ठीक है, क्या होगा देखो ध्यान दें, ये दोनों समतल दिए गए हैं, दोनों समतलों के प्रतिच्छेदन से जाने वाले समतल का समीकरण क्या बताया था, पहले हमें क्या करना है, पहला समतल लिखना है प्लस लैम्डा इंटू दूसरा समतल लिखना है बराबर जीरो। दोनों को हमें पहले समतल को और दूसरे समतल को लैम्डा से जोड़ना है, बस ऐसे याद रखो। तीन एक्स माइनस का बाई प्लस में दो जेड माइनस चार, ये आपका पहला समतल हो गया, प्लस यहाँ लैम्डा और इंटू दूसरा समतल लिख दें x plus y plus z minus का दो बराबर में जीरो, ठीक। दोनों समतलों के प्रतिच्छेदन से जाने वाले समतल का समीकरण मान लेते हैं, बिल्कुल यही आपका आंसर है, केवल यहां लैम्डा जो अचर है ना इसकी वैल्यू हमें ज्ञात करनी है। ऐसे भी देखो लिख सकते हो, इन दोनों से देखो आप x कॉमन ले सकते हो, तीन प्लस लैम्डा इंटू एक्स ऐसे देखो लिखा जा सकता है, ठीक है। यहां से देखो लैम्डा x, ये तीन एक्स, इन दोनों जगह से x कॉमन मिल सकता है, यहां देखो तीन और प्लस में लैम्डा। इसी प्रकार y के पदों से देखो y कॉमन मिल जाएगा, यहां से माइनस एक प्लस में लैम्डा इंटू वाई लिख लें।
इसी प्रकार z वाले पदों से देखो दो प्लस लैम्डा इंटू जेड यहां से, ठीक है, और इसके बाद माइनस का चार और माइनस में दो लैम्डा बराबर जीरो, ठीक है। ये आपका समतल का समीकरण है। अब ये समतल कहां से जाता है, देखो प्रश्न की शर्त है दो कॉमा दो कॉमा एक से होकर समतल जाता है, ठीक है। तो आपको यहां लिखना है चूंकि यह समतल, यह समतल चूंकि यह समतल बिंदु दो कॉमा दो कॉमा एक है ना, दो कॉमा दो कॉमा एक से जाता है, अतः इसे संतुष्ट करेगा, ठीक है, अतः इसे संतुष्ट करेगा। तो यहां देखिए संतुष्ट करने का मतलब x का मान दो, y का मान दो और z का मान एक आपको लिखना है। देखो ध्यान दें तीन, या एक काम करो अगर सरल करना है इसको और सरल तरीके से तो यहां अगर वैल्यू रखो तो ज्यादा सिंपल हो जाएगा। आप देखो ध्यान दें तीन और x का मान हम दो लिख दें, माइनस वाई का मान भी दो लिख दें, प्लस दो इंटू जेड का मान हम एक लिखेंगे, माइनस का चार, ठीक है, प्लस यहां से देखिए लैम्डा इंटू यहां से x का मान दो लिखना है, प्लस y का मान दो लिखना है, प्लस z का मान एक लिखना है, माइनस में दो आपका ज्यों का त्यों बराबर जीरो। यहां देखिए आपको तीन दूनी छह तो यहां मिल जाएगा, है ना, छह और ये आपका माइनस का छह कैंसिल हो जाएगा, केवल यहां दो बचेगा। यहां से देखिए दो से दो कैंसिल हो जाएगा, तीन प्लस में यहां लिख दें तीन लैम्डा बराबर में जीरो। तो यहां से देखो लैम्डा की वैल्यू हमें माइनस का दो बटे तीन मिल जाएगी और इस लैम्डा की वैल्यू को हम इस समीकरण में रख दें। चलो यहां पर जरूरी नहीं है, इसको हम दूसरा समीकरण ये वाला नंबर ना इसको ना लिखें, कोई समस्या नहीं है ना, सीधा इसी में मान रख दें। लैम्डा का मान माइनस दो बटे तीन हम यहां रख दें तो समतल का समीकरण मिल जाएगा। लैम्डा का मान, लैम्डा का मान समीकरण एक में रख दें, समीकरण एक में रखने पर तो यहां से देखो तीन एक्स, तीन एक्स माइनस में बाई प्लस का दो जेड माइनस का चार और प्लस यहां देखो लैम्डा का मान आपको लिखना है कितना, माइनस का दो बटे तीन लिखना है और इनटू में x plus y, x plus y plus z minus का दो और बराबर में जीरो, ठीक है। बस यहां देखो तीन का इधर गुणा करें कि माइनस दो का इधर कर दें, तो इस तरीके से आपका देखो ये आंसर हो जाएगा। तीन का यहां गुणा करोगे नौ एक्स, नौ एक्स माइनस में तीन बाई, तीन बाई, ठीक है, और तीन दूनी छह, ये प्लस का छह जेड लिख दो, ठीक है, चार तिया बारह माइनस में बारह लिख दो, ठीक है, माइनस दो का अंदर और गुणा देखो, माइनस का दो एक्स हो जाएगा, माइनस का दो वाई, माइनस दो एक्स माइनस दो वाई, माइनस का दो जेड, माइनस में दो जेड लिख दें, और ये माइनस माइनस प्लस का चार लिख दें, प्लस चार बराबर जीरो। बस इसको हल करोगे आपका समतल का अभीष्ट समीकरण मिल जाएगा। देखो सात एक्स हो जाएगा, है ना, नौ में से दो घटाओगे सात एक्स, और माइनस का तीन और दो पांच, माइनस में लिखोगे पांच बाई और प्लस में लिखोगे चार जेड और ये माइनस का आठ बराबर जीरो। ये देखो समतल का समीकरण, ठीक है, इतनी बात ठीक है। दोनों समतल दिए जाएं, दोनों समतलों की प्रतिच्छेदन से जाने वाले समतल का समीकरण, पहला समतल प्लस लैम्डा इंटू दूसरा समतल बराबर जीरो हमेशा लिखना है, ठीक है। अब ये समतल कहां से जा रहा है, जिस बिंदु से जाए उससे संतुष्ट करा दे, दो कॉमा एक, दो कॉमा दो कॉमा एक से जाता है, इसका मतलब दो कॉमा दो कॉमा एक से इसको संतुष्ट कराना है। एक्स का मान दो, वाई का मान दो, जेड का मान एक लिखना है। लैम्डा की वैल्यू हमें ज्ञात हो जाएगी और लैम्डा की वैल्यू को यहां रखना है, इसको हल करना है, बस समतल का समीकरण मिल जाएगा, ठीक है, क्लियर बात। तो <clears throat> ये क्वेश्चन आपका हो गया नौमा, नोट कर लें इसको। आगे क्वेश्चन नंबर दसवां देखते हैं, ठीक है भाई, चलो क्वेश्चन नंबर दसवां देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दसवां लिखा है, उस समतल का सदिश समीकरण ज्ञात करिए जो समतलों R dot two I plus two J minus three के बराबर में सात दिया गया है और एक और समतल है, इसकी प्रतिच्छेदन रेखा आ, से जाने वाले समतल का समीकरण बताइए और बिंदु दो कॉमा एक कॉमा तीन से होकर जाता है। देखो लगभग दोनों प्रश्न आपके नौवां और दसवां एक जैसे ही हैं। यहां पर सदिश समीकरण दिए गए, समतल के सदिश समीकरण दिए गए हैं और वहां पर समतल का कार्तीय समीकरण दिया गया था। तो यहां पर देखिए दसवां प्रश्न है, दो समतल यहां दिए गए हैं। देखो कौन कौन से समतल हैं, यहां पर लिख लें समतल कौन कौन से देखो समतल दिए गए हैं, R dot R dot two I plus two J, two I plus two J minus में थ्री के और ये है बराबर में सात, ठीक है। ये आपका पहला एक समतल दिया गया है। दूसरा समतल दिया गया है आर डॉट, यहाँ है two I plus five J, two I plus five J और प्लस का है ये थ्री के, है ना, प्लस थ्री के और ये बराबर में नौ। ये आपके दोनों समतल दिए गए हैं। दोनों समतलों के प्रतिच्छेदन रेखा से जाने वाले समतल का, का समीकरण बताया पूछा गया है और ये समतल दो एक और तीन से जाता है, ठीक है। तो पहले हमें दोनों समतलों की प्रतिच्छेदन रेखा से जाने वाले समतल का समीकरण निकालें। यहां लिख दें दोनों दोनों समतलों के प्रतिच्छेदन, प्रतिच्छेदन रेखा से जाने वाले, से जाने वाले समतल का समीकरण, समतल का समीकरण कैसे ज्ञात करते हैं? हमने अभी बताया था आपको कि पहला समतल प्लस लैम्डा इंटू दूसरा समतल बराबर जीरो, वो तो प्रोसेस वही करनी है। देखो आर डॉट यहां लिख दें दो आई प्लस दो जे माइनस में तीन के, और ये बराबर का सात इधर ले आओ माइनस में सात हो जाएगा, प्लस यहां देखो लैम्डा से, लैम्डा से गुणा करके इसमें जोड़ दें। तो यहां लिखना है आर डॉट, क्या लिखना है आर डॉट यहां लिख दें आ, दो आई है ना, दो आई प्लस पांच जे लिखना है, प्लस में तीन के लिखना है, और यहां माइनस का नौ लिख दें और बराबर में जीरो, ठीक है। दोनों समतलों की प्रतिच्छेदन रेखा से जाने वाली समतल का समीकरण। इसको ऐसे भी देखो हल करा जा सकता है, यहां से इन दो सभी में से देखो आर का मल्टीप्लाई है, यहां भी आर का मल्टीप्लाई है, तो एक काम करो आर यहां से दोनों जगह कॉमन ले लो, ठीक है। दोनों जगह आर कॉमन मिल रही है, यहां देखो दो आई और प्लस यहां से देखो दो आई में लैम्डा का भी साथ में गुणा है, है ना, तो यहां इस प्रकार भी लिखा जा सकता है दो प्लस दो लैम्डा और इंटू में आई, देखो इसको ऐसे लिख दें, ठीक है। आई और आई में से हमने आई कॉमन ले लिया, यहां से देखो दो और यहां से दो लैम्डा कॉमन है, ठीक है, इंटू में आई। इसके बाद यहां से देखो जे वाले पदों को देखो, यहां से जे कॉमन लें तो यहां तो दो मिल जाएगा, यहां से पांच लैम्डा हो जाएगा, कितना हो जाएगा पांच लैम्डा और इंटू में ये आपको जे लिखना है, ठीक, जे इतनी ठीक है। के वाला पद देखो, यहां से के वाले पद में माइनस का तीन, माइनस का तीन और यहां से प्लस में तीन लैम्डा लिख दें और इंटू में के लिख लें, ठीक है। और इसके बाद में ये तो आपका आर वाला पद जिसमें से आर हमने कॉमन लिया था इतना हो गया। अब ये देखो माइनस का है सात, माइनस का सात और इस लैम्डा का यहां गुणा करोगे माइनस का नौ लैम्डा और बराबर में जीरो। ये आपका आंसर है। समझो इसमें केवल लैम्डा की वैल्यू हमें रखनी है, उस लैम्डा की वैल्यू ज्ञात करने के लिए प्रश्न में शर्त दी गई है। क्या शर्त दी है देखो यहां पर ऐसा लिखा हुआ है कि ये समतल, ये समतल दो कॉमा एक कॉमा तीन से होकर जाता है। देखो ध्यान दें, यहां लिखा है यह समतल, यह समतल बिंदु दो कॉमा, बिंदु दो कॉमा दो कॉमा एक कॉमा तीन है ना, दो कॉमा एक कॉमा तीन से जाता है। देखो ध्यान दें, दो कॉमा एक कॉमा तीन का स्थित सदिश कितना होगा, का स्थित सदिश यहां लिख देते हैं ना, स्थित सदिश यहां लिख दें दो आई प्लस एक जे और ये प्लस में यहां क्या लिखोगे तीन के, ठीक है। यह समतल, ये वाला समतल इस इससे होकर जाता है ना, से जाता है, से जाता है। इसका मतलब ये है कि ये ऐसे बिंदु का स्थित सदिश है, देखो ध्यान दें, ऐसे बिंदु का स्थित सदिश है जो मूल बिंदु के सापेक्ष इसका स्थित सदिश क्या कहलाता है, आर कहलाता है। तो ये आर बराबर लिखा जा सकता है, देखो आर बराबर दो आई प्लस जे प्लस तीन के इस प्रकार से। आर का मान यहां पर रख दें इस वाले समीकरण में, देखो ध्यान दें, आर का मान यहां लिख दें दो आई प्लस जे प्लस तीन के, और यहां से डॉट और इसको ज्यों का त्यों देखो लिखना है दो प्लस दो लैम्डा, दो प्लस दो लैम्डा इंटू में आई प्लस यहां से दो प्लस पांच लैम्डा इंटू में जे लिख दो, ठीक है, और प्लस में यहां से देखो माइनस तीन प्लस तीन लैम्डा इंटू में के लिखना है, ठीक है, के लिखना है, और ये माइनस में सात और माइनस का नौ लैम्डा बराबर में जीरो लिखना है, ठीक। अब देखो इसका गुणा कैसे करते हैं, आई से आई का गुणा, जे से जे का गुणा, के से के का गुणा, बाकी सब शून्य हो जाता है। तो यहां से देखो दो का इसमें गुणा करना है, चार प्लस चार लैम्डा, ठीक, आई से आई का गुणा हो गया एक। इसके बाद जे और जे का गुणा करोगे तो जे और जे का गुणा भी एक होगा, तो जे का गुणांक कितना है, जे का गुणांक यहाँ एक है और यहां देखो दो प्लस पांच लैम्डा, दो प्लस पांच लैम्डा, ठीक है। के का गुणांक कितना है, तीन है, इस तीन का गुणा कायम करना है, माइनस का देखो नौ हो जाएगा, है ना, तीन का नौ, और ये प्लस का तीन का नौ इंटू लैम्डा लिखना है, ठीक, और बराबर में यहां पर कितना है, माइनस का सात और माइनस में नौ लैम्डा बराबर में जीरो, ठीक है। बस इसको हल करो, लैम्डा की वैल्यू हमें मिल जाएगी। यहां देखिए ध्यान दें, पांच और चार नौ, ऐसा करते हैं माइनस का नौ लैम्डा प्लस का नौ लैम्डा तो कैंसिल कर लो, ठीक है, और यहां देखिए ये आपका पांच और चार नौ, नौ लैम्डा तो यहां मिल जाएगा, ठीक है। इसके बाद देखो अचर पदों को देखो, चार चार और दो छह, और छह में छह तो ये हो गया है ना, और ये आपके पास देखो कितना हो गया, नौ और सात सोलह, सोलह माइनस का और ये आपका छह घट जाएगा तो दस बचेगा, उधर ले जाओगे प्लस का दस हो जाएगा। तो यहां से देखो लैम्डा की वैल्यू हमें दस बटे नौ मिल गई, कितनी मिली लैम्डा की वैल्यू दस बटे नौ। इस लैम्डा की वैल्यू को आपको क्या करना है, देखो लैम्डा की वैल्यू को आपको यहां रखना है, बस समतल का अभीष्ट समीकरण मिल जाएगा। कहां लिखना है, देखो तीन नंबर में लिख दें, ठीक है, इसको कैलकुलेट करोगे आप, है ना, यहां लिख दें लैम्डा का मान, लैम्डा बराबर नौ, दस बटे नौ, लैम्डा बराबर दस बटे नौ, समीकरण, समीकरण तीन में, समीकरण तीन में रखने पर समतल का अभीष्ट समीकरण प्राप्त होगा। रखने पर समतल का, समतल का समीकरण, अभीष्ट समीकरण प्राप्त होगा। ठीक है, समीकरण प्राप्त होगा। ठीक है, इसको आपको करना है। ठीक है, कर सकते हो, कोई समस्या वाली बात नहीं। बस लैम्डा का मान दस बटे नौ आपको यहां रखना है, जहां जहां लैम्डा रखा है वहां पे आपको दस बटे नौ रख के इसको कैलकुलेट करोगे, बस यही आंसर है। ठीक है, इसको खुद कर लें। <clears throat> इसके बाद देखो बच्चों, इसके आगे आपके पास क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां है। देखो ग्यारहवां प्रश्न क्या कहता है, ग्यारहवें प्रश्न में भी वही बात है। देखो प्रतिच्छेदन रेखा से दोनों समतलों की प्रतिच्छेदन रेखा से होकर जाने वाले समतल का समीकरण आपसे पूछा गया है, और यह समतल x minus Y plus Z बराबर जीरो पर लंबवत है, है ना, ऐसे समतल का समीकरण बताइए। तो यहां पर देखो इसको रब कर ले, ठीक है, इसको रब कर लेते हैं जल्दी से फटाफट। देखो स्क्रीनशॉट ले लिया करो, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारहवें पर। देखिए ग्यारहवां क्वेश्चन क्या है, ये लिखा है समतलों, देखो ध्यान दें यहां पर एक तो आपका ग्यारहवें नंबर का प्रश्न है, एक तो समतल देखो ये दिया गया है, यहां पर लिख दें, देखो तल लिखा है या तलों, मतलब समतल है या तल है, एक ही बात होती है, है ना। तो यहां पर तलों लिखा है, <clears throat> तलों का मतलब समतल ही होता है, एक ही बात है। तो x plus Y plus Z और ये बराबर एक, एक तो आपका ये तल दिया गया है या ये कहें समतल दिया गया है, और इसके बाद में दूसरा दिया गया है दो एक्स प्लस तीन वाई प्लस में चार जेड और बराबर में पांच, आपका ये दूसरा समतल दिया गया है। दोनों समतलों की प्रतिच्छेदन रेखा से जाने वाली, देखो यहां लिख दें, दोनों समतलों, दोनों समतलों की प्रतिच्छेदन रेखा, दोनों समतलों की प्रतिच्छेदन रेखा से जाने वाली, जाने वाली समतल का समीकरण, दोनों समतलों की प्रतिच्छेदन रेखा से जाने वाले समतल का समीकरण क्या लिखना है, बिल्कुल वही काम, x plus Y plus Z minus एक पहला समतल हो गया, प्लस लैम्डा करके दूसरा समतल जोड़ दें। यहां देखो दो एक्स प्लस तीन वाई प्लस चार जेड और ये माइनस में पांच लिखना है बराबर जीरो। ये दोनों समतलों की प्रतिच्छेदन रेखा से जाने वाला समतल हो गया। अब यहां से देखो थोड़ा और आगे अगर हल करें तो इस प्रकार इसको लिख सकते हो। यहां से देखो x कॉमन मिलेगा, वन प्लस टू लैम्डा, इंटू एक्स, यहाँ एक्स है यहाँ एक्स है, दोनों जगह से एक्स कॉमन ले लिया, यहाँ वाई है और यहाँ भी वाई है, देखो ध्यान दें तो यहाँ से जब वाई कॉमन मिलेगा तो एक, और यहाँ वाई जब कॉमन लेंगे आप तो यहाँ से देखो प्लस में तीन लैम्डा और इंटू वाई कॉमन वाला हो गया। जेड में भी वही काम करना है, देखो एक लिखना है और प्लस में यहाँ चार चार लैम्डा लिखना है, ठीक, चार लैम्डा और इंटू में जेड, फिर माइनस का एक और ये माइनस का पांच लैम्डा लिखना है, ठीक है, पांच लैम्डा लिखना है और बराबर में जीरो। ये आपका देखो समतल का समीकरण। अब प्रश्न आपसे ये कहता है कि इस समतल <coughs> एक दूसरा समतल दिया गया, इस पर लंबवत है, है ना, तो यहां पर दिया गया है क्योंकि इस पर देखो एक, एक नंबर कोई डाल दें, तीन डाल दें, यहां लिख दें क्योंकि समतल तीन, क्योंकि समतल तीन दिए गए समतल, दिए गए समतल, देखो दिया गया एक समतल और यहां पर है x minus y, x minus y plus z बराबर जीरो, दिए गए समतल पर लंब है, पर लंब है। अगर ये समतल लंब है, इस समतल पर ये समतल लंब है, तो दो समतल लंबवत होने का क्या प्रतिबंध होता है, a one into A two plus B one into B two plus C one into C two बराबर जीरो होता है। तो यहां से देखो ध्यान दें, ये ए वन है, ये बी वन है, ये सी वन है। इसी प्रकार यहां देखो एक, इसको ए ए टू, इसको बी टू और इसको सी टू मानेंगे, है ना। एक्स वाई जेड के गुणांक होते हैं जो A one B one C one, मतलब दिक अनुपात जिनको कहेंगे, ठीक है। तो यहां से यहां लिख दें लंब होने का प्रतिबंध, देखो यहां लिख देते हैं A one into A two plus B one into B two plus C one into C two बराबर जीरो। यहां लिख दें लंब होने का प्रतिबंध, लंब होने का प्रतिबंध, ठीक है, लंब होने का ये प्रतिबंध होता है। तो यहां से देखो ए वन की वैल्यू कितनी है, वन प्लस टू लैम्डा और इंटू ए टू की वैल्यू यहां से देखो एक लिखनी है, प्लस यहां से देखो बी वन की value one plus three lambda लिखनी है और इंटू बी टू की वैल्यू माइनस वन लिखनी है, देखो बाई का गुणांक माइनस वन, ठीक है, plus one plus four lambda लिखना है और यहाँ जेड की वैल्यू, जेड का गुणांक एक है तो एक लिखना है बराबर में जीरो। इसको हल करोगे वन प्लस टू लैम्डा, यहां से माइनस का एक माइनस का तीन लैम्डा और प्लस में एक प्लस में चार लैम्डा और बराबर में जीरो। तो यहां से देखो चार दो छह, छह में से तीन घटाओगे तीन तो ये मिल जाएगा तीन लैम्डा, ठीक है, और माइनस का एक प्लस का एक ये कैंसिल करोगे तो प्लस का एक और बराबर में जीरो। तो यहां से देखो लैम्डा की वैल्यू हमें माइनस एक बटे तीन मिल गई। इस लैम्डा की वैल्यू माइनस एक बटे तीन को आपको समीकरण नंबर थर्ड में देखना है, ठीक है। लैम्डा का मान समीकरण तीन में आप रखोगे, ठीक है, तीन में रखने पर क्या मिल जाएगा हमें, समतल का अभीष्ट समीकरण, समतल का अभीष्ट समीकरण, समतल का अभीष्ट समीकरण हमें प्राप्त होगा, अभीष्ट समीकरण, ठीक है। तो इतना आपको खुद करना है, ठीक है। इसमें हमें क्या करना है, जो लैम्डा की वैल्यू माइनस एक बटे तीन है उसको आपको यहाँ लिखना है, समतल का अभीष्ट समीकरण हमें मिल जाएगा, ठीक है। चलो इसको खुद कर सकते हो। इसके बाद देखो बच्चों आगे आपके पास एक क्वेश्चन नंबर जो बारहवां है उसको आपको नहीं पढ़ना है, इस वर्ष के लिए ये पाठ्यक्रम से निकाल दिया गया है, ठीक है। दो समतलों के बीच का कोण आपको नहीं पढ़ना है, दो रेखाओं के बीच का कोण नहीं पढ़ना है, समतल और रेखाओं के बीच का कोण भी नहीं पढ़ना है, मतलब कोण पर आप गुणा का निशान लगा दो समझो, ठीक है। कोई भी सवाल आपका इस वर्ष नहीं आएगा। तो हम ऐसे कह सकते हैं कि क्वेश्चन नंबर बारह आपको नहीं पढ़ना है और इसी के साथ साथ क्वेश्चन नंबर तेरहवां भी आपको नहीं पढ़ना है, क्योंकि यहाँ भी देखो यही कहा गया है कि अगर समांतर है तो समांतर बताओ, लंबवत बताओ, या समांतर और लंबवत नहीं है तो उनके बीच का कोण बताओ, तो ये इसको भी आपको नहीं पढ़ना है। इसके बाद देखो एक आखिरी में हम लोग पहुंच जाते हैं क्वेश्चन नंबर चौदहवें पर। इसमें लिखा है कि प्रत्येक दिए हुए बिंदु से दिए हुए संगत समतलों की दूरी बताइए। देखो बिल्कुल एकदम आसान सी बात है, बिल्कुल एकदम आसान बात है। देखो यहां पर इसको रब कर लेते हैं और एकदम ये आसान सा काम है। देखो दो यहां पर आपको क्वेश्चन नंबर चौदहवां है ना, ये चौदहवां प्रश्न है, इसको देखो अटेम्प्ट जरूर कर लें। बिल्कुल एकदम सिंपल सी आ, सवाल है। यहाँ पर एक बिंदु दिया गया है, ये है बिंदु जीरो कॉमा जीरो कॉमा जीरो और इस समतल से, इस बिंदु से, बिंदु इससे समतल की दूरी, कौन से समतल की दूरी, समतल यहाँ पर देखो दिया गया है, समतल दिया गया है तीन एक्स माइनस में चार वाई और प्लस में यहाँ लिख दो बारह जेड है ना, बारह जेड और बराबर में तीन, बारह जेड बराबर तीन। इस समतल की जीरो कॉमा जीरो कॉमा जीरो से दूरी आपसे पूछी गई है। तो क्या करना होता है, ध्यान से समझो कि अगर हमें इस बिंदु की इस समतल से दूरी ज्ञात करनी है तो दूरी ज्ञात करने का फॉर्मूला क्या होता है। इस देखो वैसे तो फॉर्मूला तो आपको ये इस प्रकार से याद रखना है, ए एक्स वन, यहां देखो अगर आपके पास समतल इस प्रकार से दिया जाए A X plus B Y plus C Z और प्लस डी बराबर जीरो आपका ये समतल है, और इस समतल की बिंदु X one comma Y one comma Z one से दूरी आपसे पूछी जाए तो इसकी दूरी कैसे ज्ञात करते हैं। इसकी दूरी ज्ञात करने के लिए इसको इससे संतुष्ट करा देते हैं, A X one plus B Y one plus C Z one और प्लस में डी और बटे में क्या लिखते हैं, अंडर रूट एक्स के गुणांक का स्क्वायर प्लस वाई के गुणांक का स्क्वायर प्लस जेड का जो गुणांक है उसका भी स्क्वायर करना है। मतलब एक्स का गुणांक ए है, ए का स्क्वायर, वाई का गुणांक बी है, बी का स्क्वायर, प्लस जेड का गुणांक सी है, सी का स्क्वायर, ठीक है।
तो ये तो फॉर्मूला है, बस इसी को यहाँ अप्लाई करना है। आ, क्या करना है, देखो तीन एक्स का मान जीरो लिखना है, माइनस चार बाई का मान भी जीरो है, एक्स का मान जीरो, वाई का मान जीरो, जेड का मान जीरो, ठीक है। तो प्लस में यहाँ देखो बार है और जेड का मान भी जीरो लिखना है, माइनस तीन इधर ले आओगे माइनस का तीन और बटे में अंडर रूट एक्स का गुणांक का स्क्वायर, एक्स का गुणांक तीन है, तीन का स्क्वायर करना है, माइनस चार का स्क्वायर करना है, प्लस बारह का स्क्वायर करना है। याद रखिए दूरी कभी ऋणात्मक नहीं होती है, इसको देखो यहाँ मॉड लगा लिया करो, ठीक है, इस प्रकार से। तो अगर यहाँ से माइनस में देखो ये तो सब जीरो ही हो गया, माइनस का तीन है लेकिन आपको प्लस तीन लिखना है, और अपॉन में अंडर रूट तीन का नौ, चार चौको सोलह और बारह का स्क्वायर एक सौ चवालीस, ठीक है। तो तीन बटे में अंडर रूट नौ और सोलह पच्चीस और पच्चीस में एक सौ चवालीस जोड़ दें, मेरे ख्याल से एक सौ उनहत्तर हो जाएगा, और एक सौ उनहत्तर का वर्गमूल हम यहाँ पर तेरह लिख दें, ठीक है। तो बस ये आपके इस बिंदु से, मतलब मूल बिंदु से समतल की दूरी आ गई, मात्रक यहां लिख दें, ठीक है, इतनी बात ठीक है। बस इसी प्रकार से आपके देखो चार पार्ट है इसके, इसी प्रकार से बिल्कुल करना है। ये बिंदु x one y one z one के जगह पर दूसरे प्रश्न में देखो बी वाला जो पार्ट है उसमें दिया है तीन माइनस दो और एक, है ना, तीन माइनस दो एक से इस समतल की दूरी आपसे पूछी गई है, तो इसको आप कर सकते हो, है ना। चलो इसके बाद देखो ये त्रिविमीय ज्यामिति की एक्सरसाइज आपकी कंप्लीट होती है, और इसके बाद में देखो जो विविध प्रश्नावली है, विविध प्रश्नावली उसमें भी कुछ मिले जुले प्रश्न हैं आपके, एकदम बेहद आसान आसान से प्रश्न हैं देखो, ठीक है। तो बच्चों ठीक है, आज इतना ही रखेंगे, इसको कंप्लीट कर लें। देखो बच्चों बहुत मन से पढ़ना है, आगे आपके पास समय जैसा कि आपको पता है कि बहुत कम है, और जो समय अब आगे आ रहा है आपके लिए बिल्कुल पढ़ाई के अनुकूल समय आ रहा है। अभी तक थोड़ा सा ये था कि ज़्यादा सर्दी थी, आप थोड़ा परेशान सर्दी की वजह से भी हो रहे होंगे, लेकिन अब शायद ऐसी समस्या खत्म है, है ना। अब ज़्यादा सर्दी वाली बात नहीं है, बस जुट जाना है, मन से एकदम पढ़ना है, ठीक है। और जैसा कि हमने बताया कि भाई हम भी आपके साथ थोड़ा अस्वस्थ जरूर है, लेकिन हम आपके साथ अब जुट गए हैं, ठीक है। और, और इसी प्रकार जब तक आपकी पढ़ाई ख़त्म नहीं हो जाती, एग्जाम नहीं हो जाती, तब तक हम बिल्कुल निरंतर आपके साथ लगे रहेंगे, ठीक है। तो इसी उम्मीद के साथ कि भैया आप अच्छे से पढ़ाई करेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, ठीक है। वीडियो को लाइक ना किया हो तो ज़रूर कर दें, चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक।